Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, aaj ki video में हम बात करने वाले हैं four by three direction control valve. Friend, ये मैकेनिकल से रिलेटेड मेरी फर्स्ट video है और जिस video में आज बताने वाला हूं मैं आपको Directional control valve. जैसे कि फ्रेंड आप जानते हैं मैं मोस्टली प्रैक्टिकल से रिलेटेड video डालता हूं, तो इस video में भी आपको पूरा प्रैक्टिकली समझाने वाला हूं Directional control valve जो होते हैं वो किस तरह से वर्क करते हैं, HYDRAULIC SYSTEM में उनका HYDRAULIC Circuit डायग्राम कैसे रीड करते हैं और इस HYDRAULIC Circuit डायग्राम के थ्रू हम कैसे इसकी working पता लगाएंगे Directional control valve की। फ्रेंड, जैसे कि आप नाम से समझ पा रहे हैं Directional control valve, तो ये Directional control valve क्या करता है, ऑयल या फिर फ्लूइड, हाइड्रोलिक में आप जानते हैं ऑयल या फ्लूइड बहुत इंपॉर्टेंट है और ये ऑयल की डायरेक्शन को कंट्रोल करता है इन HYDRAULIC SYSTEM. मान के चलिए कोई आपका Cylinder है, अगर आपको इसको रिवर्स या फिर फॉरवर्ड डायरेक्शन रोटेट करना है या फिर अप डाउन चलाना है तो उसके लिए आपको एक डायरेक्शन में ऑयल फ्लो करना पड़ेगा और दूसरी डायरेक्शन से ऑयल रिजेक्ट करना पड़ेगा। इस कंट्रोल को, इस कंट्रोलिंग एक्शन को हम किसके थ्रू करते हैं, Directional control valve की। Friends, अगर आप इंडस्ट्रीज में हैं या आपने कोई वर्कशॉप वगैरह अटेंड की है तो आपने ये Directional control valve जरूर देखे होंगे, जिसका मैंने आपको एक प्रिंट आउट निकाला हुआ है। इसमें आप फ्रेंड देख पा रहे हैं ये होता है आपका Electrical SYSTEM और उसके नीचे होता है आपका Mechanical SYSTEM. फ्रेंड बेसिक क्या है, ये आपकी जो आप देख पा रहे हैं दो, वन और टू, ये आपकी कॉइल्स होती हैं, कॉइल नंबर वन, कॉइल टू, जिसमें मैग्नेटिक कॉइल, और उसके ऊपर ये इलेक्ट्रिकल हम सप्लाई देते हैं इसके थ्रू। ये स्विचेस आप जो देख पा रहे हैं इसमें आपको इलेक्ट्रिक सप्लाई आएगी, जैसे इसको सप्लाई मिलेगी ये मैग्नेट बना देगी कॉइल में। तो फ्रेंड ये सप्लाई 24 वोल्ट भी हो सकती है, 120 या फिर 240 वोल्ट। वो आपको जब आप इसके डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे, डायरेक्शन वॉल्व जो आप लेंगे उसमें आपको इंडिकेशन होगा। मान के चलिए अगर आपने इस कॉइल को सप्लाई दी, ये मैग्नेट बनाएगी, इसके मैग्नेट बनने से इसके अंदर जो प्लंजर होता है Electrical SYSTEM के अंदर वो मूवमेंट करेगा। फ्रेंड बेसिकली क्या है, ये जो इलेक्ट्रिकल वाला ऊपर वाला वॉल्व देख रहे हैं इसको बोलते हैं पायलट, मतलब ये ड्राइव करेगा मैकेनिकल सिस्टम को। तो जैसे ही इसका प्लंजर मूव करेगा मैनीफोल्ड से ऑयल आएगा और इसके थ्रू जाएगा इसके अंदर, और जैसे ही आप ये मैकेनिकल सिस्टम में ऑयल जाता है उस कंडीशन में क्या होगा फ्रेंड, आपका जो Cylinder है उसके पास तक ऑयल जाएगा। पर उसके पास पहुंचने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा उसका HYDRAULIC Circuit डायग्राम। तो इसी को हम समझेंगे आज की video में। और ये सर्किट डायग्राम मैं फ्रेंड खुद बनाया नहीं है, हर वॉल के ऊपर ये सर्किट डायग्राम होता है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, क्लियर नहीं दिख रहा है, इसी सर्किट डायग्राम को मैंने यहाँ पे बना लिया है। चाहे आप कोई दूसरी कंपनी का Directional control valve ले लीजिए, इसमें केवल मेरे पास ये पायलट वाला है, ये कॉइल होती है आपकी, ये आपकी सप्लाई हो गई, और यहाँ पे सर्किट डायग्राम आपको दिख नहीं रहा है, वो सर्किट डायग्राम मैंने यहाँ बनाया हुआ है। जैसे कि फ्रेंड आप पढ़ पा रहे हैं फोर बाई थ्री, तो सबसे पहले हमें समझना होगा ये फोर बाई थ्री का मतलब क्या होता है, ये क्या चीज के लिए स्टैंड करता है। इस फोर बाई थ्री का फ्रेंड मतलब होता है, फोर मतलब आपका पोर्ट, थ्री मतलब आपकी कंडीशंस, या फिर पोजीशन। कंडीशन ना कह के आप पोजीशन कहिए, ये पोजीशन के नाम से ज्यादा सूटेबल रहेगा समझने के लिए। मतलब अगर मैं इसको रीड करूं, 4 port 3 position direction control valve. अब हमें समझना होगा ये 4 पोर्ट 3 कंडीशंस कैसे हैं, वो हम समझेंगे इस सर्किट डायग्राम के थ्रू। फ्रेंड, जो भी आपका Directional Control Valve होगा, अगर उसके अंदर एक बॉक्स है या दो बॉक्स हैं या तीन बॉक्स हैं, तीन बॉक्स का मतलब 3 पोजीशन, 2 बॉक्स का मतलब 2 पोजीशन, एक बॉक्स का मतलब एक पोजीशन। अब आप देख पा रहे हैं ब्लैक से सर्किट डायग्राम के अंदर 3 बॉक्स हैं, तो ये 3 पोजीशन हो गई, पोजीशन 1, पोजीशन 2, पोजीशन 3। और ये जो है आपका 4, ये पोर्ट इंडिकेट करेगा, A port, B port, P port, T port. P का मतलब फ्रेंड होता है प्रेशर पोर्ट, जो पंप से ऑयल को प्रेशर देगा, और टी का मतलब होता है टैंक पोर्ट, जिसके थ्रू ऑयल आपके टैंक में वापस आएगा। और ए बी होते हैं वो सिलेंड्रिकल के पोर्ट होते हैं, जहां से आपके ए पोर्ट से सिलेंडर पे सप्लाई जाएगी और बी पोर्ट से भी सिलेंडर पे सप्लाई जाएगी। और फ्रेंड ये कई टाइप्स के होते हैं Directional Control Valve, जैसे कि ये है फोर बाई थ्री, मतलब 4 पोर्ट 3 पोजीशन। ऐसा भी हो सकता है ये कोई Directional Control Valve हो फोर बाई टू, इसमें हमारा क्या होगा, 4 पोर्ट होंगे और 2 क्या होंगी इसकी पोजीशंस होंगी, मतलब इनमें से एक पोजीशन कम होगी, डायरेक्ट ऑन कंडीशन होगी जिसमें ऑयल जा रहा होगा और दूसरी से आ रहा होगा। इसमें क्या एक नॉर्मल कंडीशन भी है जिसमें सारे पोर्ट बंद हैं। ये ऐसा भी हो सकता है थ्री बाई टू, मतलब 3 पोर्ट होंगे और 2 आपकी पोजीशंस होंगी। तो पहले आप इस तरह से हम समझेंगे ये फोर बाई थ्री क्या कहता है। अब फ्रेंड हम बात करते हैं कितने टाइप्स, एक और तरीके से हम टाइप्स कैरेक्टराइज करते हैं। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं ये इलेक्ट्रिकली कंट्रोल्ड है, इसमें इलेक्ट्रिकल सप्लाई जा रही है, ये आपकी कॉइल है इलेक्ट्रिकल और ये उसकी सप्लाई है। ऐसा भी हो सकता है फ्रेंड केवल यही एक सिस्टम इलेक्ट्रिकल हो, ये मैकेनिकल हो। इस कंडीशन में क्या होगा, जैसे इस पे सप्लाई आएगी ये मैग्नेट बनेगी, प्लंजर मूव करेगा, और जैसे इसकी सप्लाई जाएगी यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की जगह मैकेनिकल सिस्टम होगा स्प्रिंग में, तो स्प्रिंग से वो वापस आ जाएगा प्लंजर अपनी पोजीशन में। लेकिन अभी बेसिक समझने के लिए हमने जो लिया हुआ है वो है आपका four by three direction control valve electrical port. ये कॉइल 1 है इलेक्ट्रिकल, ये कॉइल 2 है, ये हमने सर्किट डायग्राम लिया हुआ है। अब हम इसकी वर्किंग देखते हैं Friends. वर्किंग समझने के लिए फ्रेंड हमने इसको दो कंडीशंस में डिवाइड किया हुआ है। इसकी दो कंडीशंस होती हैं, एक नॉर्मल कंडीशन, एक ऑपरेटिंग कंडीशन। तो ये जो है आपकी, इसे बोलते हैं नॉर्मल कंडीशन, ये वाले बॉक्स नॉर्मल कंडीशन, ये आपकी ऑपरेटिंग कंडीशन, ऑपरेटिंग कंडीशन, और ये वाली भी आपकी ऑपरेटिंग कंडीशन। मतलब इन दो कंडीशंस के ही सिलेंडर में ऑयल जाएगा, और जब ये कंडीशन होगी तो कोई ऑयल नहीं जाएगा, सिलेंडर अपनी स्टैंड स्टिल पोजीशन पे रहेगा। अब हम दोबारा से जाते हैं कंडीशन पे। नॉर्मल कंडीशन को अगर मैं देखूं, पी टी ए बी जो पोर्ट्स हैं, प्रेशर टैंक ए और बी, ये सभी ऑफ रहते हैं। ये देखिए हाइड्रोलिक के आपको सिंबल समझने पड़ेंगे फ्रेंड, ये ऑफ कर रहा है एक तरह से, कोई सप्लाई नहीं जा रही है। अब आते हैं हम ऑपरेटिंग कंडीशन। ऑपरेटिंग कंडीशन दो पार्ट में डिवाइड है। सबसे पहला क्या होगा, जैसे ही आपकी कॉइल 1 पे सप्लाई जाएगी, मतलब कॉइल 1 एनर्जाइज्ड होगी, कॉइल वन पे एनर्जी जैसी पहुंचती है तो ये जो कंडीशन आप देख पा रहे हैं फ्रेंड, ये कंडीशन आ जाएगी इसके ऊपर। ये देखिए सर्किट, इसको देखिए आप इमेज को, जैसे ये कॉइल मैग्नेट बनेगी, इसको हम सप्लाई देंगे तो मैनीफोल्ड से ऑयल इसके अंदर जाएगा और इसके बाद नीचे होता है अपना मैकेनिकल सिस्टम। ये मैकेनिकल सिस्टम है आपका, इसमें ऑयल जाएगा तो इसके प्लंजर को मूव करेगा। इसका मतलब जैसी हमारी इस कॉइल पे सप्लाई जाएगी, ये कंडीशन हमारी इस पे बन जाएगी। तो समझने के लिए मैं बताता हूँ कैसे होगा। कॉइल वन पे हमारी सप्लाई आई है तो क्या होगा, जो ये सिस्टम आपका बना हुआ है बीच वाली कंडीशन, इस कंडीशन पे आपकी कौन सी कंडीशन आ जाएगी, ये फर्स्ट वाली। तो ये आपके चार पोर्ट थे, अगर मैं इस कंडीशन को इस पोर्ट के ऊपर रखूंगा तो इस तरह का हो जाएगा। और ये नीचे ये वाली कंडीशन को, ये आपका ए है, ये बी है, ये आपका पी है, ये टी है। इसका मतलब फ्रेंड, अब इसी कंडीशन को यहां पे रख के देखिए, मतलब पंप ने ऑयल को पंप किया, ये ऑयल यहां गया और ये पिस्टन को फॉरवर्ड डायरेक्शन मूव करेगा। जो यहां पे पहले से ऑयल होगा वो इसके थ्रू नीचे टैंक में आ जाएगा। ये आपका हो गया फर्स्ट कंडीशन जिसमें हमारा ये पिस्टन फॉरवर्ड मूव कर रही है। अब मान के चलिए फ्रेंड, जैसी कॉइल टू पे एनर्जी पहुंचेगी, कॉइल टू पे एनर्जी पहुंचेगी, फिर क्या होगा इस कंडीशन में, दोबारा से हम बनाकर देख लेते हैं। इसको एनर्जाइज करेंगे तो ये वाली कंडीशन नॉर्मल कंडीशन के ऊपर आ जाएगी। तो इसको हम बनाएंगे कैसे, डायरेक्ट एरो देखिए आप, ये इसके ऊपर आ चुकी है। तो ये हो गया ए बी पी और टी। इस कंडीशन में अब ऑयल ऐसे जाएगा, मतलब यहां से ऑयल जा रहा होगा और ये जो पिस्टन फॉरवर्ड हो चुका था यहाँ ऑयल जाएगा, इसको बैकवर्ड मूवमेंट देगा, और जो यहाँ पे ऑयल होगा वो क्रॉस के कारण डायरेक्ट टैंक में आ जाएगा। तो फ्रेंड इस तरह से काम करता है। तो बेसिकली Directional Control Valve के कुछ अंदर कुछ नहीं होता, आपको केवल अब कंडीशन समझनी है और उनकी एरो डायरेक्शन देखनी है, प्लस हाइड्रोलिक के सिंबल समझने हैं। जैसे ही आपकी कॉइल वन एनर्जाइज होगी, ये वाली कंडीशन यहाँ आ जाएगी और ऑयल इसको सिलेंडर को फॉरवर्ड मूवमेंट देगा। जब आपकी इस कॉइल पे सप्लाई होगी तब ये जो क्रॉस बना हुआ है ये ऑयल ऐसे जाएगा और सिलेंडर को बैकवर्ड मूवमेंट यहाँ से ऑयल वापस आ जाएगा टैंक के अंदर। चाहो तो फ्रेंड आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मतलब कि जैसी कॉइल वन एनर्जाइज होगी मतलब पोजीशन वन आ जाएगी टू पर, ये वाली कंडीशन टू पर आ जाएगी। इसका मतलब पी ए से कनेक्ट हो जाएगा और टी बी से कनेक्ट हो जाएगा, पी ए से कनेक्ट, बी टी से कनेक्ट, और यहाँ से ऑयल जाएगा, जो सिलेंडर का मूवमेंट होगा वो काम करने लगेगा और रिटर्न ऑयल इससे टैंक के अंदर आ जाएगा। अब जैसे आप कॉइल टू को एनर्जाइज करेंगे मतलब position three will come on two, जो यहाँ पे पोजीशन थ्री होगी ये टू पर आ जाएगी और इस तरह का मूवमेंट हो जाएगा। मैं यहीं पे बना के दिखाता हूँ।
जब ये कॉइल बी एनर्जाइज होगी तो ये बैकवर्ड पोजीशन में Cylinder को मूव कर देगी। तो Friends इस तरह से काम करता है आपका पूरा Directional Control Valve। आशा करता हूँ फ्रेंड आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, वर्किंग किस तरह से होती है, प्लस HYDRAULIC Circuit उसका किस तरह से काम करता है Directional Control Valve का। तो Friends अगर आपको video अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा video को शेयर कीजिए। और Friends अगर आप मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या फिर इंडस्ट्रीज से रिलेटेड हैं तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.